माता पिता जो हैं बच्चों के लिए एक माली के समान है। आप जानते हैं ये कोटेशन कहाँ से लिया गया है? ये मिसेस ई जी वाइट की किताब Adventist Home से लिया गया है, जिसमें उन्होंने परिवारों से संबंधित बहुत सी बातों पर गहराई से समझाया है। बाइबल के उदाहरण देते हुए उन्होंने माता पिता बच्चों को समझाया है कि कैसे उन्हें अपना एक जीवन अच्छा बना सकते हैं, परिवार को एक खुशहाल बना सकते हैं और उनके परिवारों में हमेशा खुशहाली रह सकती है। आपसे गुजारिश है कि आप इस शो को देखें और आनंद उठाएं। प्रिय दर्शकों, आपको जय मसीह की। मैं Elizabeth Bharthi आपका हिंदी होप चैनल में स्वागत करती हूँ। दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम पहले भी हमने कुछ श्रृंखला करी है जिसमें हमने मिसेस ई जी वाइट की किताब Adventist Home पर बातचीत की। उस बातचीत में हम आपने सीखा होगा कि कैसे एक परिवार को, वातावरण को बहुत सुखद पूर्वक बनाया जा सकता है। और आज भी आपके सामने हम एक श्रृंखला लेकर आए हैं जिसमें एक बेहद बहुत ही महत्वपूर्ण विषय को हम लोग बातचीत करना चाहेंगे। मैं इस एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ और इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं बाइबल टेक्स्ट में एक बाइबल रीडिंग करना चाहती हूँ। आइए निकाल लेते हैं। नीति वचन उसका तीसरे अध्याय का पांचवा और छठा पद है, वो इस तरह से लिखा है, तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना, उसी को स्मरण करके सब काम करना, तब वह तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। दर्शकों, इस श्रृंखला में जैसा कि हम एक बहुत महत्वपूर्ण विषय को लेकर आए हैं, उसमें हमारे लिए जो हमारे विचार विमर्श करेंगी Mrs Rebecca Singh, उनका मैं स्वागत करना चाहती हूँ। Mrs Rebecca Singh, मैं आपका स्वागत करती हूँ कि आपने समय निकाला। हम लोग जो है बातचीत कर कर सकते हैं। और जो हमारा विषय है वो मिसेस ई जी वाइट की किताब Adventist Home पर विषय है कि कैसे जो है एक विवाह के लिए पति पत्नी अपने विवाह के लिए एक अच्छा जो है जीवन साथी चुन सकते हैं। इस श्रृंखला में इन्हीं पर हम लोग बातचीत करेंगे। इससे पहले कि हम इस श्रृंखला को शुरू करें, मैं चाहती हूँ कि आप छोटी सी एक प्रार्थना हम सबके लिए कर दीजिए।
प्यारे खुदावंद, शुक्रगुजार करते हैं एक बार फिर से ये अवसर देने के लिए कि हम यहाँ पे उपस्थित हो सकते हैं हिंदी होप चैनल में। और ये Adventist Home की जो सीरीज़ है, जो कि थर्ड सीरीज़ है, इसको हम फिर से स्टार्ट कर सकते हैं। और हम चाहते हैं कि ये सीरीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देखें और आशीषित होने वाले बने। हम दोनों के साथ हो, पवित्र आत्मा से हमें भर दे, ताकि एक एक शब्द जो हम बोले वो तेरे ओर से हो। यही हमारी प्रार्थना है, सुनो ग्रहण कर, आमीन।
आमीन। Mrs Rebecca Singh, जैसा कि हम लोगों ने बहुत सी अच्छी बातें जो हैं परिवार से संबंधित अभी तक दर्शकों के साथ साझा की, मैं चाहती हूँ कि आप जो हैं ये एक और जो है बहुत महत्वपूर्ण विषय है कि विवाह के लिए जीवन साथी का चुनना, इस विषय पे हम लोग बातचीत करने जा रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो मैं चाहती हूँ कि आप कुछ बताएं कि जो विवाह के लिए जो जवान बेटा या बेटी है, युवा या युवती है, उसको किस तरीके से जो है इस विषय पर सोचना समझना ज़रूरी है।
कि शादी का फैसला या निर्णय जो है एक ही इंसान तो नहीं कर सकता।
जी।
इसमें दो होते हैं, युवती और युवक। जब ये दोनों होते हैं तो इनका जो है आपस में इनके जो सोच विचार है वो एक होना ज़रूरी है, स्पेशली जब वो परमेश्वर को मानते हैं, परमेश्वर में विश्वासी है तो उन्हें परमेश्वर से सहायता लेनी चाहिए, क्योंकि वही हमारा अगुवा है, वही हमारा सृष्टिकर्ता है।
जी। जी।
तो इसलिए हम चाहेंगे कि ये लोग परमेश्वर में बने रहें। अपने ऊपर, जैसे आपने पढ़ा, खुद पे हमें भरोसा नहीं करना चाहिए, परमेश्वर के ऊपर हमें भरोसा करने की ज़रूरत है, जिससे पहले हम कोई भी बड़ा निर्णय लें।
नहीं करना चाहिए, बिल्कुल। और हम देखते हैं एक और बात सामने आती है, जब लड़का लड़का या लड़की जब अपनी शादी के लिए तैयार कर तैयारी कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि हम विवाह करेंगे, तो उनको किस तरीके से इस विषय पर सोच विचार करना चाहिए कि किस तरीके का जीवन साथी वो लोग चुन सकते हैं, या मित्र बनाने, कई लोग मित्र भी बनाते हैं अपना, तो उसके विषय में वो लोग क्या सोचें, किस तरह निर्णय लें?
हम्म हम्म हम्म। अगर हम देखें, पहली शुरुआत जो है वो मित्र या दोस्त बनाने से ही शुरू होती है।
जी जी हाँ।
और कभी-कभी ऐसा आता है, शुरू में हमें लगता है कि हाँ, हमें परखना चाहिए कि ये इंसान मेरे लायक है कि नहीं।
जी। जी।
दूसरा हमें देखना चाहिए क्या ये विश्वासी है कि नहीं, क्योंकि अगर ये विश्वासी है तो विश्वासी के साथ ही उसे अपना रिश्ता बनाने की कोशिश करनी चाहिए।
जी। जी।
लेकिन हम यहाँ देख रहे हैं कि जब देखते हैं कि एक युवक को युवती पसंद आ गई, उसने उसके चरित्र के बारे में नहीं सोचा, ना उसको स्टडी किया, उसको सिर्फ हम देखते हैं कि ऊपर से उसे पसंद आई तो उसने सोचा आगे भी ठीक होगी।
जी। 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 जी।
लेकिन परमेश्वर कहता है कि पहले आप ऐसा करो, जल्दबाजी नहीं करना चाहिए कोई भी निर्णय लेने के लिए। इवन युवक और युवती दोनों को आपस में देखना चाहिए कि किस तरीके से उनके विचार हैं, क्या वो आपस में उनके विचार मिल रहे हैं कि नहीं।
जी। जी।
अगर आपस में विचार मेल नहीं खा रहे हैं तो उन्हें शुरू में ही अपने आप को अलग कर लेना चाहिए।
जी। जी।
अगर वो सोचते हैं दोनों के विचार मिल रहे हैं, दोनों की सोच एक है, दोनों परमेश्वर में बने हुए हैं, दोनों के माता-पिता विश्वासी हैं और वो दोनों एक दूसरे के लायक हैं, तब तो उन्हें ये सोचना चाहिए कि परमेश्वर के साथ हमें हमारा रिश्ता और अच्छा रहेगा।
जी।
अगर वो परमेश्वर को एक तरफ रख दे और अपना रिश्ता लेना शुरू करते हैं तो उनका रिश्ते में खटास आ सकती है बाद में।
जी।
इसलिए बहुत ज़रूरी है, परमेश्वर कहता है परखो और देखो कि परमेश्वर भला है।
जी। अ, Mrs सिंह, मैं बहुत अ, अच्छा आपने बताया कि कितना ज़रूरी है कि वो अपने बारे में अ, एक दूसरे के बारे में पहले जानें।
तो हम्म। बिल्कुल।
यहाँ हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। दर्शकों, आप हमारे साथ बने रहिए। एक यहाँ छोटा ब्रेक लेते हैं और फिर आपके सामने प्रस्तुत होते हैं। दर्शकों, मैं एक बार फिर से उपस्थित हूँ आपके सामने एक छोटे ब्रेक के बाद। आइए हम लोग और चर्चा करते हैं इस विषय पे। Mrs Rebecca Singh, जैसा कि आपने अभी बताया हमें, हम मैं मैं आपसे चाहती हूँ कि आप बताएं कि जो है पति जब वो अपने पत्नी का चुनाव करने जा रहा है तो उसमें वो किन खूबियों को, किन गुणों को देखकर जो है उसका चुनाव करे। आप इसके विषय में कुछ बताएं हमें।
आ, सबसे पहले तो हम ये कहेंगे कि अगर जब अगर हम भावी पत्नी का एक युवक अगर चुनाव कर रहा है तो उसको सबसे पहले परमेश्वर से सलाह लेने की ज़रूरत है, क्योंकि कोई भी काम परमेश्वर के बिना पूरा नहीं हो सकता।
जी। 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 बिल्कुल सही कहा आपने।
और जब वो परमेश्वर से सलाह लेगा, क्योंकि पवित्र वचन है हमारे पास जिस जो हमें पल पल पे अगवा करता है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि वो जब देखे उसको, कभी-कभी हम देखते हैं कहीं हमें मीटिंग में या कहीं भीड़ में कहीं दिख गई कोई लड़की बहुत पसंद आ रही है, लेकिन आपको उसके बारे में कुछ पता नहीं है, देखने से ही उसको वो रहता है।
जी। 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 हम्म। हाँ, देखने से ही हमने उसको पसंद कर लिया।
तो आपको ये देखना है कि आप कैसे उसको अपना दोस्त बनाओगे।
जी।
तो दोस्ती से ही शुरू होता है।
हम्म।
आप ये देखो कि वो किस टाइप की लड़की है और क्या वो जब आप उसको देख रहे हो उसका स्वभाव कैसा है।
जी। जी।
कभी-कभी हम देखते हैं कि लोग जब वो देखते हैं तो उनके फेशियल जो चेहरे पे जो है आ, उस पे अगर देखें तो खुश मिजाज रहता है किसी का चेहरा, किसी का चेहरा गुस्से में रहता है।
जी, जी, बिल्कुल। जी। जी।
तो ये चीज़ों पे हमें ध्यान करना है, क्योंकि परमेश्वर कहता है परख के देखो, हर चीज़ हमें परखनी है।
जी। हम्म, हम्म।
दूसरी बात उसे देखना है कि मेरे परिवार, ये लड़की जिसको मैं अपने परिवार के लिए अपना जीवन साथी चुन रहा हूँ, क्या ये मेरे परिवार में सही फिट होगी कि नहीं, क्या ये मेरी मेरे परिवार को देखेगी कि नहीं, क्या उनकी केयर करेगी कि नहीं, या बीमारी में वो जो है मेरी और मेरे परिवार को देखेगी कि नहीं।
जी। जी। हम्म, जी, बिल्कुल सही कहा। जी। हम्म।
उसकी भाषा क्या है, किस तरह की, की बातचीत है उसकी।
जी। हुँ। जी।
जब वो चीज़ देखेगा क्या वो मेरे घर में खुशी लाएगी।
जी।
अगर मेरे माता पिता ने कुछ बोल दिया, क्या इसमें सहन शक्ति है कि नहीं, या ये वापस जवाब देगी।
हुँ, हुँ। जी।
ये सारी चीज़ें जो है ना वो बहुत ज़रूरी है कि उसमें एक और चीज़ है कि लड़कियों में जो है हम कह ढूंढते हैं कि धीरज, संयम होना बहुत ज़रूरी है।
जी। बहुत ज़रूरी है। जी हाँ।
अगर क्योंकि ज़्यादातर एडजस्टमेंट जो है ना वो लड़कियों को करने पड़ते हैं जब दूसरे परिवार में जाती हैं, उनके लिए धीरज रखने की ज़रूरत।
हुँ। जी, और उसके लिए धीरज रखने की ज़रूरत होती है।
उनको ये भी देखना है कि जब पहली बार जा रहे हैं उस घर में, दूसरी बार जा रहे हैं, पहली बार शायद उनका बहुत अच्छा स्वागत हुआ हो, दूसरी बार शायद ऐसा ना हुआ हो, कोई ऐसी इमरजेंसी है जिसकी वजह से उसे उनकी सेवा करनी पड़ रही है, उसके मन के जो विचार हैं या चेहरे के जो स्वभाव है वो कैसा है, गुस्सैला तो नहीं है, वो खुश होकर तो सेवा कर रही है।
जी। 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 बिल्कुल। जी।
जब ये ऐसा होगा तो पति का आकर्षण उस युवती के ऊपर ज़्यादा बढ़ेगा।
आएगा। जी।
अगर वो ऐसा स्वभाव नहीं है तो उसका आकर्षण उसकी ओर नहीं बढ़ेगा।
जी। नहीं होगा। जी।
बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे कह रहा भली स्त्री परमेश्वर की ओर से होती है।
जी।
नीति वचन में अगर हम देखें तो इकतीसवें अध्याय में हमें यही बताया गया है कि भली स्त्री कौन पा सकता है, वो जो कि परमेश्वर के साथ रिश्ता बना के रखता है, वो जो कि परमेश्वर के विश्वास में बना हुआ है, वो ही भली स्त्री पा सकता है।
हुँ। जी। हाँ, वो परमेश्वर के से द्वारा में। चल जी। बना रहता है। जी।
जिसका रिश्ता परमेश्वर के साथ है वो भली स्त्री पा सकता है, जिसमें सहनशीलता है वो उसको पा सकता है।
जी। जी।
तो यहाँ पे हम देख रहे हैं एक और चीज़ है इसकी, क्या ये लड़की जिसको मैं वो युवक चुनना माँगता है, क्या ये खर्चीली टाइप है या ये बचा के रखने वाली है, ज़्यादा खर्चीली तो नहीं है।
जी। हुँ। जी।
क्योंकि कभी-कभी होता है जब शॉपिंग में जा रहे हैं दोनों एक साथ तो नेचर पता लग जाता है कि वो किस टाइप की लड़की है।
जी। जी हाँ। हाँ, साथ में समय बिताना ज़रूरी है।
साथ में समय बिताना ज़रूरी है और वहाँ पे उसे पता लग जाता है कि ये लड़की ज़्यादा खर्च करने वाली है या नहीं, या वो जब खर्चा कर रहा है उसके लिए तो उसको रोक रही है कि नहीं इसको इतना खर्चा मत करो।
जी। जी।
तो उससे भी जो है लड़के के दिल में उसके लिए और ज़्यादा प्यार बढ़ जाता है, उसका स्वभाव का उसे पता लग जाता है।
हाँ। और उसके स्वभाव का वो जान पाता है। जी।
ये बहुत ज़रूरी
जी, तो आपने बताया कि जो है लड़की के स्वभाव को जानना बहुत ज़रूरी है, सोचने से पहले।
है। हाँ, बहुत ज़रूरी है सोचने से पहले।
इसी तरह जो है अ, पति के लिए पत्नी के लिए भी आता है, जब वो अपने पति का चुनाव भावी पत्नी पति का चुनाव करने जा रही है, तो उसके लिए भी उसको क्या सोचने की ज़रूरत है?
पत्नी के, हाँ जी हाँ। हाँ।
इस पे कुछ बताएँ आप हमारे दर्शकों को?
मैं अगर देखूं तो ये जो है इफिशियंस में, इफिसियों में बोला गया, पति अपने आप को पत्नियों के समर्पित रखो।
जी। जी। जी।
तो सबसे पहले यह है कि पत्नी जो है वो आगे होके बात नहीं करती, है ना।
जी।
अगर पत्नी कुछ, पति कुछ पूछ रहा है, होने वाला पति, तो वो चुप रहेगी और बहुत सोच समझ के जवाब देगी।
जी।
ये देखना बहुत ज़रूरी है कि क्या ये भावी पत्नी जिसको मैं चुन रहा हूँ ये जल्दी बात करती है, जल्दी जवाब देती है, या जल्दबाजी में रहती है, या इसके स्वभाव में क्या है, क्या इसका रिश्ता परमेश्वर से है, क्या ये प्रार्थना के लिए बात कर रही है, क्या ये मुझे पूछ रही है कि मैं बाइबल पढ़ता हूँ कि नहीं, क्या ये मेरे साथ बैठ के प्रार्थना करेगी कि नहीं करेगी।
हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा है कि ज़्यादातर देखा जाए जेंट्स जो है ना वो कम है प्रार्थना में, करते तो है लेकिन लेडीज़ ज़्यादा करती है, वो ज़्यादा प्रार्थना में लगती हैं, वो प्रार्थना करती हैं, पति के लिए प्रार्थना करती हैं, परिवार के लिए प्रार्थना करती हैं।
जी। जी। पर हाँ, पत्नी जो है। जी। जी।
वो जब देखता कि मुझे ऐसी ही स्त्री चाहिए जो कि परमेश्वर में बनी हुई है, भली स्त्री चाहिए।
जी। जी। जी।
एक चीज़ होती है जो कि लेडीज़ होती हैं, वो देखते हैं कि ये ज़्यादा खर्चीली है, ये मेकअप बहुत कर रही है, या इसका शॉपिंग का बहुत ज़्यादा शौक है और हर चीज़ में ये खर्चा कर रही है, तो आदमी अपने आप ही पीछे हट जाएगा, है ना।
हम्म जी।
वो नहीं कि अगर ये मेरा तो एक बार में सारी सैलरी ख़त्म कर देगी अगर मैंने इसको चुन लिया, ये तो मेरे माता पिता की सेवा भी नहीं करेगी।
हम्म। जी। जी।
अगर इस टाइप की मॉडर्न लड़कियां अगर देखा जाए, अब मसीही लड़कियां सीधी सादी सरल स्वभाव,
हम्म हम्म। इसे मैं पति के लिए भी बताएं कि अगर आप प्लीज इस बात को बताएं कि पति जब वो चुन रही है तो किस तरह को क्या ध्यान करे।
हाँ, कि पति, हाँ, वो भी उन्हें वैसे ही चुनना है कि वो आदमी जो पति है उस, उसको भी मसीहत में होना ज़रूरी है, उसको भी बुद्धि जो है, इंटेलिजेंस जो कि है, आ, सोच समझ के, जल्दबाजी में हमें जवाब नहीं देना।
जी। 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 जी।
हमेशा एक दूसरे को आप परख रहे हैं तो आप ये देखो कि ये जो मैं पति चुन रही हूँ ये किस टाइप का मुझे जवाब दे रहा है, क्या ये टेढ़ा जवाब दे रहा है या सही जवाब दे रहा है या सोच के जवाब दे रहा है या ये परमेश्वर के भय में जवाब दे रहा है।
जी। जी। हम्म।
जब ऐसे चीज़ें वो देखेगी, लड़कियां ज़्यादा जल्दी नहीं बोलती हैं, वो बाद में बोलेंगी लेकिन शुरू में नहीं बोलेंगी, वो देखेंगी कि लड़का किस तरह का है।
हम्म जी।
लेकिन जब उन्हें पता लगता कि लड़का मेरे परिवार में फिट हो जाएगा, मेरे परिवार के लिए सही होगा, मेरे माता पिता को प्यार करेगा, ये चर्च जाने वाला है, ये गाना गाने वाला है, ये प्रार्थना करने लायक है, तो उसको वो बहुत अच्छा लगेगा, ये बाहर जाने वाला नहीं है, ऐसे पति को वो पसंद करेगी।
जी। हम्म। जी। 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 हम्म। जी। हाँ, आपने बहुत अच्छे से बताया कि कैसे जो है एक भावी पति और भावी पत्नी किस तरह जो है अपने पति या पत्नी का जिसको वो चुनने जा रहे हैं उसका जो है वो चुनाव करें।
हम्म हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल। चुनाव।
हाँ, हम यहाँ पे एक छोटा ब्रेक ले देते हैं और फिर बातचीत करेंगे।
ठीक है। हम्म
दर्शकों, जैसा कि आपने जाना कि किस तरह चुनने की ज़रूरत है, पति को भी और पत्नी को भी, दोनों को बहुत सी चीज़ों को देखना है, उसके स्वभाव को जानना है, उसके चरित्र को जानना है। तो भावी पति या पत्नी चुनने के लिए ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। यहाँ एक छोटा ब्रेक लेते हैं और फिर हम उपस्थित होते हैं इस बातचीत को आगे बढ़ा। दर्शकों, आपका फिर से एक बार स्वागत है हमारे इस श्रृंखला में। Mrs Singh, जैसे कि अभी हम बातचीत कर रहे हैं चुनाव करना, वर या वधू का चुनाव जो कर लड़के लड़कियां आजकल करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
एक बात अ, मैं आपसे चाहती हूँ कि इस विषय पर आप बताएं कि जब दोस्ती करते हैं तो जब लड़का या लड़की कोई भी दोस्ती करता है, कैसे साथी से दूर रहना चाहिए?
हम्म, आपने बहुत अच्छा सवाल किया क्योंकि उनका उनको तो जीवन भर साथ रहना है, है ना?
जी। जी।
तो जब जीवन भर साथ रहना है तो उन्हें ये देखना है कि किस टाइप का साथी है, लड़के को भी और लड़की को भी।
जी। जी।
जब हम देखते हैं कि जो परमेश्वर को सम्मान नहीं देता, ठीक है, और वो कहें कि चलो प्रेयर करेंगे किसी भी चीज़ के लिए, कहेगा नहीं मुझे नहीं करनी तुम कर लो, ठीक है।
जी। हम्म। हम्म, जी।
जो परमेश्वर को सम्मान नहीं देता वैसा जीवन साथी चुनना बेकार है, है ना।
जी। बहुत बेकार है। जी।
फिर है जो बुरी भाषा का प्रयोग करता है, बात बात में गाली कर देते हैं।
जी। जी।
कुछ जगह पे ऐसा है कि लोग बात शुरू करें लेकिन चार पांच गालियां दे के फिर बात शुरू होती है, वो उससे बुरा प्रभाव पड़ता है लड़की के ऊपर भी और लड़के के ऊपर भी और दोनों परिवारों पे।
हम्म, जी, जी। प्रभाव पड़ता है। जी। हम्म। और इसका स्वभाव का पता लग जाता है कि किस तरीके का।
स्वभाव का पता लग जाता है कि किस तरह का, अगर उसकी भाषा सही नहीं है और वो परमेश्वर का सम्मान नहीं करता तो ऐसे साथी से हमेशा दूर रहने की ज़रूरत है।
जी। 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 रहना की ज़रूरत है। जी।
दूसरी चीज़ है, एक चीज़ हमें देखनी, आजकल ड्रग्स बहुत चल रहा है, है ना।
जी।
अब आपके सामने वो साथी आ रहा है लड़की के सामने, तो वो कुछ नहीं करके आ रहा, आपको नहीं पता लग रहा, लेकिन बाद में जो है आपको किसी के थ्रू पता लग रहा, या कभी-कभी वो आपको फ़ोन से बात कर रहा, ऐसा लग रहा है कि जैसे वो नशे में है और आपके सामने आके झूठ बोल रहा है।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। जी। जी।
जो इंसान जो सही पत्नी को चुन रहा है या पत्नी लड़की लड़के को चुन रही है, वो झूठ बोलता है तो परमेश्वर का सम्मान नहीं कर सकता।
जी। जी। हुँ। जी।
और जो बुरी बातों में है, बुरी लत में है, पान है, बीड़ी है, सिगरेट है, शराब है, इन सब चीज़ों के साथ वो रहता है।
हाँ, और किसी बुरी लत में है तो फिर जी, तो फिर जी हाँ, उससे दूर रहना बहुत अच्छा है। जी, तो
और जब वो आता है लड़की के सामने तो वो देख, वो जन जान लेती है कि ये स्मेल आ जाती है कभी कभी मुँह से, तो वो जान लेती है लेकिन वो झूठ बोल रहा है।
जी। जी।
तो ऐसे रिश्तों में हमें अपने आप ही दूरी बना लेनी चाहिए।
बनाए रखनी चाहिए, जी।
अगर हम दूरी नहीं बना रहे हैं तो हम परमेश्वर को क्या कर रहे हैं, विश्वास नहीं रख रहे हैं।
जी।
परमेश्वर के साथ हमारा अलगाव नहीं होना है।
हुँ।
परमेश्वर के साथ हमें उसका वो हमारा अगुवा है, मार्गदर्शन कर रहा है।
जी, वो हमारा मार्गदर्शन कर रहा है इस विषय पर, हाँ।
जब वो हमारे दिमाग में बात आ रही है कि ये लड़का झूठ बोल रहा है, ये लड़का परमेश्वर का सम्मान नहीं कर रहा, ये लड़का बुरी बातों में है, तो वो, वो परमेश्वर कह रहा पीछे हट जाओ।
जी। हुँ। जी। जी।
अगर वो लड़की उसको देखते हुए भी पीछे नहीं हटती है तो वो गलती कर रही है और अपना उसका भविष्य जो है वो बेकार खराब कर रही है।
नहीं हटती, जी। जी। खराब कर सकते हैं, जी।
तो ये कह रहा है परमेश्वर का भय मानना बहुत ज़रूरी है, भावी पति को और भावी पत्नी को भी, तभी हम वो रिश्ता कायम रह सकता है।
हुँ। पत्नी को भी, जी। जी। जी, और हम देखते हैं कई बार कि ना कई रिश्ते जुड़ भी जाते हैं, सगाई हो जाती है और फिर पता लगता है, उस समय नहीं पता लगता है।
हाँ। हाँ। फिर पता लगता बिल्कुल।
तो उस समय क्या करना चाहिए? जैसे सगाई हो गई है, क्या उसे तोड़ देना चाहिए?
कई बारों मैंने मैंने देखा है कि सगाई हो गई है।
जी।
सगाई होने का मतलब है, मैं देखूं यीशु मसीह की जो, जो यूसुफ की जो सगाई हुई थी, वो मरियम को जो है चुपके से डाइवोर्स करना, छोड़ना मांग रहा था, लेकिन फरिश्ते ने बोला ये जो गर्भवती है पवित्र आत्मा की ओर से है, ठीक है।
जी। जी। जी, जी। हुँ। जी।
ये तो हो गया बाइबल की बात।
जी।
अगर हम देखें कि मंगनी हो गई है और मंगनी होने के बाद आपको उसके परिवार और लड़के या लड़की के विषय में कुछ पता लग रहा है कि उन्होंने जो कुछ आपके सामने किया था मंगनी के टाइम, वो सारा दिखावा था, ठीक है, झूठ था, और उनके चरित्र में जो है कुछ नुक्स है, उनके मन में परमेश्वर का भय नहीं है।
हुँ। जी। हुँ। जी। जी, या झूठ था। जी। हुँ। हुँ। बिल्कुल, जी।
तो जब ऐसा रहता है तो ऐसे उसमें
सगाई को तोड़ना।
रिश्ता तोड़ना ही सही है, क्योंकि मैंने देखा कि कई सगाइयाँ तोड़ी गई, लेकिन जब उन्होंने दोबारा शादी की है तो उन्होंने सगाई नहीं करी, सीधी शादी करी और वो सक्सेसफुल हो गए, क्योंकि उन्होंने मंगनी जो है तोड़ दी।
जी। जी। हुँ। हुँ। बिल्कुल। तोड़ दी, जी।
तोड़ने का मतलब ये है कि उसमें कुछ बात थी जिसकी वजह से उनको वो रिश्ता तोड़ना पड़ा।
जी। जी।
तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम किसी भी रिश्ते में जाने से पहले परमेश्वर का ध्यान लगाएं, अध्ययन करें, बाइबल को पढ़ें, अगुवाई हमारी परमेश्वर करेगा पवित्र आत्मा के द्वारा, और हमारा रिश्ता कायम रहेगा।
जी। जी। जी, हुँ। जी।
तो ये ज़रूरी है कि जो अ, लड़का है या लड़की है, दोनों में से जो भी जो हैं अपने लिए एक चुनाव कर रहे हैं, तो इन सब बातों का जो है उनको देखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। बिल्कुल। बहुत ज़रूरी है।
और बाद में भी अगर पता लगता है तो जो है ज़रूरी है कि जो उस संबंध को वो तोड़ दें, जिससे कि उसमें आगे बढ़ जाएँ और फिर आगे जो है फिर वो उनको नुकसान उठाना पड़े।
हाँ। तो आगे बढ़ जाए। हम्म।
तो Mrs Rebecca Singh, मैं आपका बहुत धन्यवाद देती हूँ, इतने अच्छे विचार जो आपने हमारे साथ साझा किए और हमारे दर्शकों को बताया कि कैसे चुनाव करें एक अच्छे जीवन साथी का।
हम्म।
अ, दर्शकों, जैसा कि अभी हमने जाना Mrs रेबेका के द्वारा कि हमें जो है जब भी कोई भी अपने बच्चों के लिए अगर हम चुनाव कर रहे हैं या लड़का या लड़की कोई भी जो है अपने लिए एक जीवन साथी का चुनाव करने जा रही है, तो उसको बहुत सी बातों का ध्यान रखना है। उसको अ, अगर लड़का है तो उसको पत्नी के लिए विषय में जानना है कि उसका स्वभाव कैसा है, उसका चरित्र कैसा है, और जो है अगर लड़की चुन रही है तो वो भी, और वो ये कितनी ज़रूरी बात उन्होंने बताई कि परमेश्वर के भय में है, परमेश्वर की बातों को उसमें वो देख रही है कि नहीं। तो ये बहुत अपने भावी जीवन के लिए, क्योंकि उसको जीवन बिताना उस, अ, प-, प-, उसके साथ, तो उसके लिए जो ज़रूरी है कि उन सब बातों का ध्यान करें।
हम्म।
अ, यहाँ हम इस, अ, को ख़त्म करेंगे इस श्रृंखला को, और मैं चाहूँगी कि हम दुआ कर लेते हैं एक छोटी सी प्रार्थना। आइए हम दुआ में चलते हैं। हमारे स्वर्गीय दयालु पिता परमेश्वर, आपका धन्यवाद देते हैं प्रभु कि आपने हमें ये समय दिया है कि हम जो है एक बहुत मह-, महत्वपूर्ण विषय पर बातचीत कर सकते हैं। प्रभु जी चाहते हैं कि आप हमारी अगुवाई करें जब हम बातचीत करते हैं। दुआ करते हैं प्रभु जी हमारे दर्शक जो इस, अ, श्रृंखला को देख रहे हैं प्रभु जी, वो भी, अ, आपसे सलाह लें, आपसे एडवाइस लें, जो भी कार्य वो लोग करते हैं। प्रभु हमारे इस कार्यक्रम को आपके हाथों में समर्पित करते हैं प्रभु। इस दुआ को हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु के नाम में मांगते हैं, सुनो और ग्रहण कीजिए, आमीन।
आमीन।